राजधानी पटना में दिन दहाड़े छोटे सरकार की बदमाशों ने गोली मारकर हत्या कर दी और सबसे बड़ी हैरानी की बात तो यह है कि दानापुर कोर्ट परिसर में पेशी के लिए छोटे सरकार को लाया गया था। इसी दौरान बदमाशों ने उनकी गोली मारकर हत्या कर दी। आपको बताते चले कि छोटे सरकार बेऊर जेल में बंद थे और उन्हें कोर्ट में पेशी के लिए लाया गया था। इसी दौरान उनकी हत्या की गई है और आपको बताते चले कि इस मामले में नया अपडेट आ गया है और तीन से पाँच मिनट की रिपोर्ट में हम आपको तमाम बातें बताने वाले हैं। नमस्कार, मैं prince kumar singh और आप देख रहे हैं Positive India. अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो खबरों से अपडेट रहने के लिए कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जो लोग ऑलरेडी कर चुके हैं उन तमाम लोग को सही हृदय धन्यवाद। अब वापस आते हैं अपनी खबर पर। सबसे पहले आपको ये जानकारी देते चले कि छोटे सरकार का मतलब अगर आप अनंत सिंह समझ रहे हो, पूर्व विधायक को समझ रहे हो तो आप गलत है। और सबसे पहले अपनी इस गलतफहमी को आप दूर कर लीजिए कि छोटे सरकार का मतलब अनंत सिंह नहीं है। छोटे सरकार अनंत सिंह को भी कहा जाता है, लेकिन जिसकी हत्या की गई है, ताबड़तोड़ गोली मारकर कोर्ट परिसर में हत्या की गई है, वो अनंत सिंह नहीं बल्कि कोई और थे जिसका नाम भी छोटे सरकार बताया जा रहा है। आपको बताते चले कि दरअसल घटना दानापुर कोर्ट परिसर की है, जहां पे कैदी छोटे सरकार को कोर्ट में पेशी के लिए लाया गया था। इसी दौरान कोर्ट परिसर में ताबड़तोड़ फायरिंग होने लगी, जिसके बाद पूरे कोर्ट परिसर में भागम भाग मच गया, अफरा तफरी मच गई और बताया जा रहा कि मृतक की पहचान बिहटा थाना क्षेत्र के सिकंदरापुर निवासी अभिषेक कुमार उर्फ छोटे सरकार के रूप में की गई है। बताया जा रहा कि इस कैदी पर हत्या समेत कई सारे संगीन आपराधिक मामले दर्ज थे। वहीं दोपहर की यह घटना बताई जा रही है। इस पूरे मामले पर सिटी एसपी राजेश कुमार ने कहा कि दो की संख्या में हमलावर थे, दोनों को गिरफ्तार कर लिया गया है। मौके से चार खोखा बरामद किया गया है। वहीं घटना को अंजाम देने वाले दोनों बदमाश युवा हैं, उनके पास से हथियार को जब्त कर लिया गया है। उधर कोर्ट परिसर में इस तरह की घटना से सुरक्षा व्यवस्था पर भी सवाल खड़े कर दिए गए हैं। वहीं गोली क्यों मारी गई है, इसकी वजह अभी तक सामने नहीं आई है। पुलिस अपराधियों से पूछताछ कर रही है। वहीं इस घटना के संबंध में सिटी एसपी राजेश कुमार ने बताया कि दोनों बदमाशों के पास से दो हथियार बरामद किए गए हैं। दोनों व्यक्ति मुजफ्फरपुर के रहने वाले हैं। घटना को अंजाम देने के पीछे इनका आखिर मकसद क्या था, ये अभी तक पता नहीं चल पाया है और पुलिस इनसे सघन पूछताछ कर रही है। वहीं एसएसपी राजीव मिश्रा ने कहा कि निश्चित तौर पर कोर्ट परिसर में सुरक्षा व्यवस्था के मामले में लापरवाही हुई है, हम लोग इसकी जांच करेंगे और जो भी दोषी पाए जाएंगे उन पर कार्रवाई करेंगे। उन्होंने ये भी दावा किया कि इस घटना में गिरफ्तार दो व्यक्ति के अलावा और लोग भी शामिल हो सकते हैं।
इसकी भी हम लोग जांच कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि एक बदमाश के पैर में भी गोली लगी है। वहीं घटना के दौरान कोर्ट परिसर में मौजूद एक वकील मनोरंजन कुमार ने कहा कि करीब छः से सात राउंड फायरिंग की गई। कोर्ट परिसर में इस तरह की घटना से अधिवक्ता लोग भी डरे हुए हैं। वहीं अब सबसे बड़ा सवाल तो ये उठता है कि पुलिस का कहना है कि जिस अपराधी को गोली लगी है और जिस अपराधी का नाम अभिषेक कुमार उर्फ छोटे सरकार बताया जा रहा है, उस पर हत्या समेत कई सारे संगीन मामले दर्ज थे। तो आपको बताते चले कि किसी भी अपराधी को भी गोली मारने का अधिकार कैसे किसी को मिल जाता है, इसके लिए हमारे देश में संविधान है, कानून है और कानून के हिसाब से चलना होता है। वहीं सबसे बड़ी बात तो यह है कि अब अपराधियों का मनोबल इतना ज़्यादा बढ़ गया है कि कोर्ट परिसर में हत्याएं हो रही है, खुलेआम हत्याएं हो रही है। वहीं ये भी बताया जा रहा कि जब छोटे सरकार उर्फ अभिषेक कुमार पर हमलावरों ने ताबड़तोड़ फायरिंग की, इसके बाद वहां मौजूद लोगों ने दोनों बदमाशों को फायरिंग करने वालों को पकड़ लिया और इसके बाद उन दोनों की जबरदस्त धुनाई कर दी गई है। दोनों को मरने से पुलिस ने बचाया, वरना पब्लिक इतना ज़्यादा उत्तेजित हो गई थी कि मॉब लिंचिंग की घटना सामने आ सकती थी। और इस घटना में दोनों अपराधी जिन्होंने छोटे सरकार उर्फ अभिषेक कुमार पर गोलियां बरसाई थी, उनकी मौत भी हो सकती थी। लेकिन सबसे बड़ा सवाल इस जंगल राज पर उठ रहा है, सबसे बड़ा सवाल Bihar की पुलिस पर उठ रहा है कि आखिर Bihar पुलिस क्या कर रही थी और कोर्ट परिसर को सबसे सुरक्षित जगह कहा जाता है, लेकिन कोर्ट परिसर में हुई इस घटना ने Bihar पुलिस पर सवाल खड़ा कर दिया है। और इससे ये बात साबित हो रही है कि अब कोर्ट परिसर भी सुरक्षित नहीं रहा। सबसे बड़ी बात तो यह है कि जहां कोर्ट परिसर में माननीय जज साहब बैठते हैं, वहां पे ऐसी घटनाओं का होना ये बहुत गंभीर मसला है। और इस पर Bihar के डीजीपी आर एस भट्टी को एक समीक्षा बैठक करनी चाहिए। Bihar के तमाम जिलों के आप कह सकते हैं कि डीएम और एसपी के साथ उनको मीटिंग करनी चाहिए। आखिर Bihar में कानून व्यवस्था इतनी लचर क्यों हो चुकी है, इसकी समीक्षा मुख्यमंत्री Nitish Kumar को भी करनी चाहिए। Bihar के लोग भय के माहौल में जी रहे हैं, अपराधियों का बोलबाला है, अपहरण, हत्या, लूट, बलात्कार का दौर लगातार जारी है। इन सारे मुद्दों पर आपकी क्या प्रतिक्रिया है, अपनी प्रतिक्रिया देना ना भूलें। जुड़े रहें हमारे साथ। जय हिंद, जय भारत।